आज की रेसिपी बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है क्योंकि ये देखने में जितना बढ़िया लग रहा है ना, खाने में उतना ही सुपर testy, एकदम मज़ेदार और हेल्थ के हिसाब से तो एकदम ज़बरदस्त रेसिपी है ये। जो बच्चे ज़्यादातर noodles या चाउमीन, pasta खाना पसंद करते हैं, उनके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है। ये घर पे आप आसानी से आटे का noodles बनाकर बच्चों को खिला सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और इसे बनाने का तरीका भी बहुत Simple है, बहुत आसानी से बन जाती है, झटपट बन जाने वाली रेसिपी है ये। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करने में कंजूसी ना कीजिएगा और वीडियो को शेयर कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो हाय एवरीवन, मैं श्रद्धा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Shradha Home Life में। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हम गूथा हुआ आटा ले लिए हैं। हम पहले से आटे को गूथ कर रख लिए थे। अगर आप चाहें तो आटा गूथ ले या फ्रिज में जो रखा हुआ है उसी को यूज कर ले। हमें इसके लिए आटा बिल्कुल वैसा गूथना है जैसे हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही। इस आटे की रोटी बनाने के बाद हमें क्या करना है कि एक चाकू की हेल्प से हम इस तरीके से लंबे लंबे पीसेस में कट कर लेंगे। अगर आपको जिस हिसाब से कट करना है, चाहे आप चाहें तो बारीक भी काट सकते हैं या फिर थोड़ा चौड़ा भी रख सकते हैं या फिर सेम साइज में इस तरीके से काट लीजिए। तो हम इस तरह से काट लेंगे और इसे काटने के बाद क्या करेंगे कि इसके ऊपर थोड़ा सा आटा छिड़क देंगे ताकि ये आपस में चिपके नहीं, क्योंकि ये मैदा नहीं है, ये आटा है, बहुत जल्दी ये आपस में एकदम चिपक जाएंगी तो जो रेसिपी है बढ़िया नहीं बनेगी। तो इस तरीके से हम खूब बढ़िया से लच्छे बना करके रख लेंगे। ठीक उसी प्रोसेस से हम दोबारा भी बना के रख लेंगे। तो चलिए जितने आटे की लोइयां थी उन सब के हम इसी तरीके से रोटी बना करके उसके बाद कटिंग करके लच्छे पहले बना लेते हैं।
और उसके बाद हम क्या करेंगे, ये देखिए कितना बढ़िया जो लच्छे हैं तैयार हो गए हैं। तो चलिए अब हम क्या करते हैं कि एक गैस पर चढ़ा देते हैं एक लीटर के करीब पानी गर्म होने के लिए। और जब ये पानी खूब बढ़िया से हल्का गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के लगभग नमक और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के लगभग तेल, ताकि ये जो लच्छे इसमें हम डालें वो आपस में चिपके नहीं। और जब पानी खूब बढ़िया से उबल जाए, इसमें बढ़िया से एकदम उबाल आ जाए, तब इन लच्छों को इसमें हम डाल देंगे। और ये जो आटा के लच्छे हैं इसे हमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है, जैसे एक लोई की लच्छे एक बार हम डालेंगे और इसे चम्मच की हेल्प से हम चलाते रहेंगे ताकि आपस में ये चिपके नहीं। और जैसे ही इन लच्छों को आप पानी में डालेंगे ना तो पानी का टेम्परेचर जो है थोड़ा कम हो जाएगा, वो ठंडा पड़ जाएगा। तो हमें तुरंत से एक ब एक सभी लच्छे इसमें नहीं डालने हैं, बारी बारी करके थोड़े थोड़ी देर पर हम इन लच्छों को इसमें डालेंगे, बिल्कुल इसी प्रोसेस से। और जैसे ही डालेंगे ठीक उसे चम्मच से चलाते हुए उसे हम खूब बढ़िया से अलग करते जाएँगे ताकि ये सब आपस में चिपके नहीं। और इसे खूब बढ़िया से हम चलाते रहेंगे और सब लच्छों को डालने के बाद लगभग पाँच से छः मिनट तक हम इसे उबालेंगे। जब इसमें खूब बढ़िया से उबाल आ जाए और ये लगेगा आपको कि जब ये पक गया है, तब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। और ये पाँच से सात मिनट के लगभग में खूब बढ़िया से पक जाता है। तो इसे इस तरीके से चलाते रहें थोड़ी थोड़ी देर पर। और अब ये पक चुका है तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और इसे पकाते समय गैस का फ्लेम हम मीडियम से थोड़ा लो ही रखेंगे। और चलिए इसे अब हम छान लेते हैं। तो इसे छानेंगे हम एकदम ठंडे पानी में। फिर इन लच्छों को हम निकाल करके एकदम ठंडे पानी में डाल देंगे ताकि ये आपस में चिपके नहीं, बिल्कुल इस तरीके से। अगर हो सके तो बर्फ़ वाली जो पानी आती है, फ्रिज वाली जो ठंडी पानी होती है, एकदम उसी का आप यूज करें तो ये सबसे बढ़िया रहेगा। और इसे दो तीन पानी धो लीजिए, एकदम खूब बढ़िया फ्रेश ये हो जाएगा। तो चलिए इसे हम दो तीन पानी धो लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए इतना बढ़िया से हम धो लिए हैं और इसे हाथों में लेकर आपको दिखा रही हैं, ये बिल्कुल चिपकेगी नहीं। तो इसे आप जब भी गर्म पानी से निकालें तो सीधा ठंडे पानी में ही डालें, इससे क्या होता है ना कि ये आपस में चिपकेगी नहीं। तो चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम कढ़ाई को करेंगे गर्म, उसमें दो से तीन चम्मच के लगभग हम डालेंगे सरसों का तेल। और सरसों का तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम आधा चम्मच के लगभग डाल देंगे जीरा। और जीरा जब चटकने लगे तब इसमें हम डालेंगे कटी हुई अदरक। अदरक को बारीक काट करके हम आधा चम्मच के लगभग ले लिए हैं। और दो से तीन हरी मिर्च डालेंगे हम। और जो ताज़ी वाली कढ़ी पत्ता होता है तो उसी का हम यूज कर रहे हैं। अगर आपको डालना हो तो डालिए, नहीं तो आप रहने भी दे सकते हैं। तो इसमें कढ़ी पत्ता डालने के बाद हम एक बड़े साइज का प्याज काट कर डाल लेंगे और इसे लाल होने तक एकदम भूनेंगे। और जब प्याज खूब बढ़िया से भुन जाए, एकदम ब्राउन कलर में आ जाए, तब इसमें हम ऐड करेंगे। ये देखिए प्याज कितना बढ़िया से भुन चुका है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं कटे हुए टमाटर। और कटे हुए टमाटर हम ज़्यादा लेंगे थोड़ा, क्योंकि ये ज़्यादा बढ़िया बनेगी टमाटर से। तो इसमें दो पके हुए लाल लाल टमाटर काट कर हम ले लिए हैं। टमाटर डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा आमचूर्ण का पाउडर हम डालेंगे। अगर आप चाहें तो थोड़ा चाट मसाला भी यहाँ डाल सकते हैं। और अब हम डालेंगे इसमें मिर्ची पाउडर। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो मिर्ची पाउडर ना डालें। अब इसमें हम डालेंगे नमक ताकि टमाटर जो है खूब बढ़िया से गल जाए। तो चलिए इन सबको चला करके मिक्स कर लेते हैं ताकि कुछ मसाले हैं वो भी भुन जाए और टमाटर भी खूब बढ़िया से गल जाए। अगर आप चाहें तो यहाँ पर कुछ सब्जियाँ भी डाल सकते हैं, जैसे शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, गाजर। तो बच्चों को खाने के लिए ये खूब बढ़िया हेल्दी डिश तैयार हो जाएगा, लेकिन अभी फ़िलहाल सब्जियाँ मेरे पास है नहीं तो हम इसे ऐसे ही बनाएँगे। तो ये देखिए टमाटर खूब बढ़िया गल गया है, इसे मैश कर लेंगे। और मैश करने के बाद इसमें जो हम लच्छे बना करके रखे थे, noodles बना के आटे के रखे थे, वो इसमें हम डाल देंगे और इसे खूब बढ़िया से प्रॉपर तरीके से चला करके एकदम मिक्स कर लेना है, ताकि जो भी मसालों की कोटिंग है खूब बढ़िया से इनके ऊपर हो जाए। तो इसे खूब बढ़िया से चला लेते हैं। और अगर इनमें आप सब्जियां डाल देते हैं ना तो ये एक हेल्दी डिश जो कहा जाता है बच्चों के लिए तैयार हो जाता है। चाहे आप उसे शाम के समय में दें या लंच में दें या breakfast में दें, बच्चे खाएंगे तो उन्हें बहुत ही अच्छा लगेगा। अगर बच्चे रोटी सब्जी उतना खाना पसंद नहीं करते हैं तो उन बच्चों को इन noodles में थोड़ी सब्जियां भून करके मिक्स करके अगर आप देंगे तो वो बड़े आराम से खा लेंगे और बहुत खाने में उन्हें स्वादिष्ट भी लगेगा, बहुत testy लगती है ये recipe. और बच्चे तो बच्चे बड़े भी खाते हैं इसे। तो इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये लगभग पक चुकी है खूब बढ़िया से। तो अब इसके ऊपर हम डालेंगे कटी हुई हरी धनिया की पत्ती और ऊपर से हम डालेंगे टमाटो सॉस और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। टमाटो सॉस हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, दो से तीन चम्मच के लगभग डालेंगे। तो लीजिए ये बनकर तैयार हो गई एकदम देसी स्टाइल में noodles, pasta, जो चाहे आप इसे बोल सकते हैं। लेकिन इसका टेस्ट इतना बढ़िया आता है कि जब आप बनाकर इसे खाएंगे तभी आपको इसका टेस्ट एकदम समझ में आएगा खूब बढ़िया। आप देखिए इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है और ये जितना अच्छा देखने में लग रहा है खाने में उतना ही testy लगता है। बच्चे को जब आप एक बार बना करके आप देंगे ना तो आप दो तीन बार हफ्ते में ज़रूर ही बना लेंगे। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए बनकर तैयार है देसी स्टाइल में, वो भी होममेड, एकदम आटे का बना हुआ healthy testy आप बोल सकते हैं इसे, एकदम pasta noodle जो कहना चाहे आप इसे कह सकते हैं। तो आप इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एकदम झटपट से बन जाती है ये recipe. और ये recipe और वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और जिन लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बाय, राधे राधे।